Poco F5 के लिए यहाँ पे अनदर matrixx os का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जिसे यूज करते हो चुके हैं वन डे और ये रोम कैसा परफॉर्म कर रहा है, कुछ बग है या नहीं, वो सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और लास्ट तक जरूर वॉच करना ताकि आपको पता चले किसे डालना है या नहीं। अबाउट सेक्शन देखो थोड़ा सा मॉडिफाइड और चेंज हो चुका है, जहाँ पे मैट्रिक्स डिवाइस आपको दिखाई देता है, जहाँ पे प्रोजेक्ट मैट्रिक लिखा हुआ देखेगा आपको ऑफिशियल टैग लगा हुआ मिल जाएगा क्योंकि ऑफिशियल है, और हमारे मेंटेनर का नेम और थोड़े बहुत फ़ोन के स्पेक्स वगैरह। और नीचे आते हैं तो आपको दिखाई देता है वर्जन जो कि ten point three point zero official G apps version है। Android 14 पे रन कर रहा है, जहाँ पे आपको जो फाइव फाइव का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा और यहाँ पे कर्नल डिफरेंट यूज करा गया है। बिल्ड डेट यहाँ पे मार्च सिक्स का आपको दिखाई देता है। बाकी सिस्टम के अंदर यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं जेस्चर के वही सारे कॉमन ऑप्शन, जिसमें कोई खास चेंज नहीं किया गया, और सर्कल टू सर्च अभी तक यहाँ पे नहीं आया है। बट फर्स्ट टाइम जो पिक्सल मैंने एक्सपीरियंस का रिव्यू किया उसमें ये ऑप्शन था, लेकिन वो वर्किंग नहीं था। मैं भी आगे चल के वो ठीक हो जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग बन जाएगा, बट अभी आया नहीं है। बाकी यहाँ पे मल्टीपल यूजर अकाउंट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे गूगल के अंदर आपको नया लुक देखने को मिलता है, यानी इसका यूआई थोड़ा सा चेंज हो चुका है। पहले सिर्फ ये ऑल सर्विस वाले टैब नज़र आते थे, बट अब ये भी आपको नज़र आता है, जो कि अच्छी बात है। बाकी फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके वर्किंग रहते हैं, इनमें कोई दिक्कत नहीं आता, और वही सारे कॉमन ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। और यहाँ पे आपका डिवाइस इनक्रिप्टेड रहता है और ऐप्स लॉक भी आपको देखने को मिलता है, तो ये चीज़ें आप यूज कर सकते हो। वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर यहाँ पे आपको क्लॉक्स के अंदर थोड़े बहुत चेंज नज़र आ जाते हैं, तो आप ये क्लॉक्स यूज कर सकते हो या सिस्टम डिफॉल्ट जो चेंजिंग दिए गए हैं क्लॉक के वो आप यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे मोर शॉर्टकट्स के ऑप्शन मिल जाते हैं और यहाँ पे लॉक स्क्रीन के कस्टमाइजेशन वगैरह। साथ साथ डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस Poco F5 में जो लफड़ा है ना वो अभी भी स्टिल अवेलेबल है, सॉल्व नहीं हुआ, तो ठीक से ब्राइटनेस काम नहीं करता। वहीं पे आपको देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन टाइम आउट और स्क्रीन टाइम आउट और प्योर ब्लैक का ऑप्शन, जहाँ से आप प्योर ब्लैक का बेनिफिट ले पाओगे। लाइव डिस्प्ले के अंदर रीडिंग और कलर के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ साथ यहाँ पे अलाउ विंडो लेवल ब्लर्स, यहाँ पे tap to wake up, tap to sleep और वेक ऑन प्लग भी आपको देखने को मिलता है। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है जो कि है हमारा साउंड एंड वाइब्रेट, जहाँ पे मी का जो साउंड इफेक्ट है वो दिया गया है, अच्छी बात है। क्लियर स्पीकर है और यहाँ पे चार्जिंग साउंड्स भी आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे आप अपना वाइब्रेट और रिंगटोन वगैरह जो कि चार्जिंग का नोटिफिकेशन साउंड होगा वो सेट कर सकते हो, ताकि चार्जिंग के बाद आपको पता चले। वाइब्रेट का पैटर्न देखने को मिल जाएगा जो कि आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और यहाँ पे बैटरी, जहाँ पे आपको बैटरी के अंदर प्रोफाइल देखने को मिलता है, बट नॉर्मली ये काफ़ी अच्छा काम करता है तो प्रोफाइल की ज़रूरत नहीं पड़ती। बाकी स्लीप मोड भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जहाँ पे ये बैटरी सेविंग में हेल्प करेगा। चार्जिंग कंट्रोल भी आप सेट कर सकते हो, बैटरी ऑप्टिमाइजेशन है, आइडियल ड्रेन का ऑप्शन है, बैटरी चार्जिंग वार्निंग भी दिया गया है, जहाँ से आप परसेंटेज वगैरह सेट कर सकते हो कितने के बाद आपको नोटिफिकेशन आ जाए। बाकी यहाँ पे बैटरी स्ट्रेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे चार्जिंग जब लिमिट दिया गया कंट्रोल वगैरह तो इसकी ज़रूरत नहीं है, बट दोनों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, तो आप जैसे चाहो वैसे यूज करो। नोटिफिकेशन के अंदर आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री देखने को मिलेंगे, बबल्स है, फ्लैश नोटिफिकेशन और हैंड्स अप वगैरह।
ऐप्स के अंदर यहाँ पे क्लोन मोड आपको मिल जाता है, जहाँ पे एक ऐप को क्लोन कर सकते हो, जैसे कि आप देखो डबल डबल यहाँ पे है और क्लोन करके यूज कर पाओगे। और साथ साथ यहाँ पे डॉल्बी के एक और ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे मोटोला डॉल्बी है। तो मी का साउंड इफेक्ट प्लस डॉल्बी दोनों का कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे मिलेगा। ये है इसका खुद का कस्टमाइजेशन, जहाँ पे यूजर इंटरफेस के अंदर आपको देखने को मिलते हैं एनिमेशंस वगैरह, पिक्सल वगैरह, एम्बिएंट वगैरह। और हाँ, इनके साथ जब भी आप छेड़छाड़ करोगे ना, सिस्टम यूआई नॉट रिस्पॉन्डिंग का प्रॉब्लम देखने को हमें मिलता है और ये सम टाइम थोड़ा बहुत इरिटेट करेगा। लेकिन एक बार जब आप सेटअप कर लोगे पूरा का पूरा, तो फिर आपको जो ये यूआई रीस्टार्ट वाला या रिस्पॉन्डिंग का प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। बस इनमें जब आप सेटअप करते हो ना, उसी समय दिक्कत करता है, उसके बाद कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आती। और यहाँ पे कई सारे फॉन्ट्स वगैरह भी दिए गए हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। अनदर स्टेटस बार के अंदर आपको देखने को मिलते हैं वही सारे कॉमन ऑप्शन जिसमें कोई भी चेंज नहीं आया, जैसे कि padding control, brightness, tap to sleep, यहाँ पे बैटरी के परसेंटेज वगैरह, लोगो, वाईफाई, यहाँ पे मोबाइल डाटा, नेटवर्क इंडक्टर वगैरह भी आपको मिलेगा। और क्विक सेटिंग के अंदर हेडर इमेज वगैरह भी आपको देखने को मिलता है, क्यूएस का डबल टोन, यहाँ पे उसके लेआउट बदल सकते हो, डाटा यूजेज और क्लियर ऑल नोटिफिकेशन के भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये सारे चीज़ें आपको यहीं पे दिखाई देगी। यहाँ पे नेव बार में ज़्यादा कुछ है नहीं और नेविगेशन बार तो मैं यूज करता नहीं, तो ये सेटिंग मेरे लिए यूजलेस है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ignore window secure flag, game space वगैरह, यानी 90 एफपीएस आपका अनलॉक रहेगा। फोटो स्टोरेज भी अनलॉक है, नेटफ्लिक्स स्पूफिंग भी है, स्क्रीनशॉट का है और पॉकेट डिडक्शन वगैरह भी आपको यहाँ पे मिलता है। बटन के अंदर पार्सल स्क्रीनशॉट, आंसर, रोटेशन और ये सारे कॉमन ऑप्शन मिलते हैं, यानी इनमें कोई खास बदलाव नहीं आया है। तो ये वही चीज़ है जो कि आपको पहले भी देखने को यहाँ पे मिला है। वहीं पे आते हैं होम पे, तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आपको जो कैमरा मिलता है वो है हमारा हाइपर ओएस कैमरा या लाइका कैमरा कह लो, जिसमें सारे फीचर्स वर्किंग है और 4K का 60 एफपीएस भी आपको यहाँ पे काम करता है, तो इसमें दिक्कत नहीं आने वाला। गूगल का डायलर है, बट कॉल रिकॉर्डिंग से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट BCR दिया गया है, यानी जो ऑटो कॉल रिकॉर्डर के देता है और सामने वाले को पता तक नहीं चलता। साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं नॉर्मल सा रिकॉर्डर वगैरह और बाकी कॉमन चीज़ें। लेकिन रही बात इस रोम का परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, तो वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट इतने ही सिस्टम ऐप मिलेंगे, बाकी आप अपने नीड के हिसाब से डाल लो। बैटरी ड्रॉप 81 के बाद मॉर्निंग में आता है 80, यानी फुल नाइट में 1% का बैटरी ड्रॉप है और stand by timing 10 hours 38 minute यानी 11 आवर्स के आसपास का है और ड्रॉप काफ़ी सही है। अनटूटू स्कोर काफ़ी इंप्रूव्ड है। अनदर यहाँ पे CPU टोटल विदाउट किसी प्रोफाइल और बूस्टिंग के यहाँ पे 4 लाख गया है मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 3,72,000 और 95 का परसेंटेज, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है। और इसी वजह से आज के टाइम पे बहुत सारे लोग यही कमेंट कर रहे हैं कि अभी Custom ROM की दुनिया में यह matrixx OS परफेक्ट रन कर रहा है गेमिंग और बाकी चीज़ों के लिए, जो कि यहाँ पे भी नज़र आता है। बट जो UI not responding है ना, UI में जब आप चेंजिंग करते हो उस समय का, वो अगर फिक्स हो जाए तो मज़ा सा आ जाएगा। बाकी यहाँ पे गीकबेंच भी काफ़ी बेटर और इम्प्रूव्ड हमें देखने को मिलता है। डिवाइस सर्टिफाइड है तो बैंकिंग ऐप में दिक्कत नहीं आएगा। कैमरा वगैरह हमारा काम कर रहा है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है और L1 का सपोर्ट भी आपको मिलता है। फोटो स्टोरेज और 90 एफपीएस तो मैंने आपको बता ही दिया है। बाकी यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे आपको अलग अलग क्लॉक फॉर्मेट देखने को मिलेंगे जो कि आप चेंज कर सकते हो।
और इसके एओडी वगैरह भी प्रॉपर काम करते हैं। बाकी यहाँ पे हम बात करें डिफ़ॉल्ट सिस्टम लॉन्चर की, तो यहाँ पे मैट्रिक्स का थोड़ा सा मॉडिफाइड वाला देखने को मिलता है लॉन्चर, जहाँ पे रीस्टार्ट और बैकग्राउंड डेफ्ट वगैरह रिसेंट के अंदर क्या क्या रखना है वो चीज़ आप यहाँ पे जो सेट कर सकते हो और ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और ये प्रॉपर काम करता है। वहीं पे ऐप्स रिस्पॉन्ड की बात करें तो ये आपको काफ़ी स्मूथ देखने को मिल जाता है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं आती और ये काफ़ी सही काम भी करता है, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं आने वाला। रही बात डालना कैसे है, तो वही सेम मेथड होगा, wipe flash format and reboot, उसके बाद ये बूट कर जाएगा। और हाँ, एफ डब्ल्यू जरूर डालना Hyper OS का, ताकि ये रोम आपका स्टेबल रहे और परफेक्ट काम करते रहे, तो एफ डब्ल्यू रिकमेंडेड रहेगा। अदरवाइज में भी आपको एक दो इशू देखने को मिल सकते हैं अगर आप विदाउट एफ डब्ल्यू के इस रोम को बूट करवाते हो और यूज करते हो तो, ठीक है। और मेरे तरफ से ये रोम रिकमेंडेड भी है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.